नमस्कार, मैं हूं ज्योतिषाचार्य राजेश। Anokha sutra में आपका स्वागत है। आपसे निवेदन है कि आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं, इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें ताकि मैं आपको महत्वपूर्ण जानकारियां, उपाय, समस्या एवं समस्याओं का उपाय बताता रहूं। आजकल के युग में, आज के दौर में एक इसी तरह की समस्याएं आ रहे हैं, वह है प्रेम प्रसंग का टूटना और उसके बाद उसका परिणाम होना। क्या परिणाम होगा यह तो आप अच्छी तरह समझ रहे हैं। या तो डिप्रेशन में जाते हैं लोग या कुछ कर बैठते हैं, देखा गया है। यह तो बहुत अशुभ परिणाम है। क्या होता है आखिर, ऐसा क्यों होता है, थोड़ी सी चर्चा मैं इस पर करूंगा। उसके बाद मैं आपको ऐसी रामबाण उपाय दूंगा कि यदि आप ऐसी स्थिति में पड़ गए हैं और आपके साथ ऐसा ही होने जा रहा है, आपके प्रेम प्रसंग टूट गए हैं, छूटने वाले हैं किसी कारणों से और आप तनावग्रस्त हो गए, डिप्रेशन में चले गए, तो आपको कैसे संभलना चाहिए, इसका बहुत ही अच्छा उपाय मैं आपको बताऊंगा। पहले थोड़ी सी बात कर लूं कि आखिर ये आता कहां से है और कौन राशि वाले ऐसे हैं जिनको इसमें बहुत सतर्क रहना चाहिए। देखिए, कुछ राशियां ऐसी है जो बहुत ही सेंटिमेंट और भावुक है, जैसे मिथुन राशि। ये बहुत भावुक और सेंटिमेंटल होते हैं। क्यों? क्योंकि इनका काल्पनिकता ही जीवन है, कल्पना में जीते हैं, भावुकता स्वाभाविक आना है। कर्क राशि, ये भी बहुत सेंसिटिव और भावुक राशि है। उसके बाद धनु राशि, यह भी भावुक और सेंसिटिव है। और मीन राशि, ये परोपकारी, धार्मिक, लेकिन ये भी सेंसिटिव और भावुक होते हैं। ये जो चार राशियां हमने बताई है, उन चारों राशियों राशियों में एक बात जरूर ध्यान देना चाहिए कि या तो वो प्रेम प्रसंग से दूर रहे, किसी से गहरी लगाव ना रखे। यहां तक कि इंसान प्रेम की बात है, वह किसी से भी गहरी लगाव रखेंगे तो जब वह दूरी होगी किसी कारण से तो उन्हें बहुत चोट पहुंचता है। इसलिए ऐसे राशि वालों को प्रयास करना चाहिए कि वह किसी से भी अधिक गहरी लगाव ना रखे कि उसके बगैर बाद में हमें बहुत कष्ट हो। पहली बात, संकट आ ही जाए, जैसे मेष है, सिंह है, ये लोग तो बहुत ताकतवर राशि है, कन्या है, व्यवहारिक है, वृश्चिक है, ये लोग बहुत शक्तिशाली राशि है।
कुंभ है, सामाजिक और मानवीय है। लेकिन ये जो चार राशियों की बात हमने बताई, जो बहुत भावुक सेंटिमेंट है, उनके साथ तीन चार कंडीशन बन सकते हैं। पहली बात, प्रेम प्रसंग चालू हो गए, अनायास बन गए और उसके बाद हुई स्थिति कि घर के वाले घर वालों को पसंद नहीं है, घर की तरफ से दबाव आने लगा, यह मत करो। पहला कॉज ये कारण। दूसरी बात, आप हैं हिंदू और वो कोई और जाति के हैं, यह जाति बंधन का चक्कर आपके बीच में आ गया और आपके प्रेम प्रसंग में दुविधा पड़ने लगी, टूटने के कगार बन गए, तनाव उत्पन्न हो गए। और तीसरी बात, कभी-कभी प्रेम प्रसंग के बीच में कुछ ऐसे बात, ऐसी बातें हो जाती है जो एक दूसरे को झगड़ा में बदल देते हैं, विवाद में बदल देते हैं और वह भी तनाव का कारण बन जाता है। और कभी-कभी ऐसी स्थिति आते हैं कि किसी प्रेमी को दूर जाना पड़ गया, जॉब मिल गए, अब उनके साथ अलगाव की स्थिति आ गई, वो तो और कष्टकारक हो जाते हैं। ये जो तीन चार कारण है ये अलगाव की स्थिति को दिखाते हैं। लेकिन जिस तरह से भी अलगाव हो, यह अलगाव तनाव उत्पन्न करने वाला, डिप्रेशन में ले जाने वाला बन जाता है। जब ऐसी स्थिति आपके साथ आ जाए तो फिर आप क्या करेंगे? सबसे पहली बात जानें, आपके जन्म कुंडली में कहीं ना कहीं प्रेम का कारक शुक्रदेव कहीं ना कहीं पीड़ित है, प्रभावित है। आप देखेंगे यदि शुक्र राहु एक साथ जन्म कुंडली में कहीं है तो निश्चित आपको धोखा मिलेगी। प्रेम में कभी-कभी धोखा होते हैं, वह धोखा राहु शुक्र एक साथ होने पर होता है, चाहे राहु केतु, केतु और शुक्र एक साथ हो, राहु की दृष्टि पड़ गए, क्योंकि धोखा देने में राहुदेव मास्टरमाइंड। दूसरी बात, शुक्र और मंगल जब प्रभावित कर देते हैं तब क्या होता है कि आप प्रेमी के बिना नहीं रह सकते हैं, बहुत बेचैनी महसूस होने लगती है, इमोशनली बहुत ज़्यादा अटैचमेंट हो जाता है, जो टूटने के बाद बहुत विचलित होते हैं। और राहु, मंगल, केतु, शनि कहीं न कहीं आपके जन्म कुंडली में शुक्र को जरूर प्रभावित किए हुए हैं, इसलिए प्रेम प्रसंग में टूटना छूटना व्यवधान आ गया। यदि आपकी मार्केश की महादशा है तो निश्चित अशुभ है, तुरंत महामृत्युंजय का सवा लाख जाप करा लें।
वही जातक को सुसाइडियल टेंडेंसी में ले जाता है। मार्केस, यदि मार्केस नहीं है तो आप डिप्रेशन में जाते हैं। चंद्रमा पीड़ित है किसी कारण से तो डिप्रेशन में जाते हैं। तो कहीं न कहीं तो यह आपके ऊपर चोट करता है। तो तीन प्रमुख बात है, तीनों प्रमुख बातों को यदि आपने नोट कर लिया तो आप निश्चित जाने आज यह बच्चा, यह आदमी, यह लड़का कोई भी प्रेम प्रसंग में पड़ गया और धोखा खा गया, उसके बाद डिप्रेशन में चला गया या कुछ करने की तैयारी कर रहा है, निश्चित जाने इन तीन उपायों के उपरांत वह कुछ नहीं कर पाएगा, उसे बचना पड़ेगा और उसे बाहर निकलना पड़ेगा। क्योंकि इस तरह से उस योगा योग के को घेर दिया हूं मैंने उपायों से कि इससे बाहर कुछ हो ही नहीं सकता। पहली बात, शुक्र प्रेम का कारक जो धोखा दे रहा है। जब आपने प्रेम प्रसंग में गए और कहीं से भी कोई बाहरी हवा आपको मिलने लगी कि अब आप हमारा प्रेम आगे नहीं चल पाएगा, तो सबसे पहले शुक्रवार को फास्टिंग रखना शुरू करें। शुक्रवार को फास्टिंग नहीं रख सकते हैं तो सुबह शाम दोनों टाइम फल खाएं, जूस खाएं, अनाज छोड़ दें और माता लक्ष्मी का प्रार्थना करें और उनसे प्रे करें कि आपके प्रेम संबंधों को बचा लें। यह 21 शुक्रवार करें। या तो फास्टिंग करना है तो फास्टिंग करें और शाम में एक बार फलाहार करें, और नहीं तो जिस तरह बताया उस तरह करें। एक उपाय ये, जब पहली झलक आपको दिखे कि आपके प्रेम में उतार चढ़ाव बनने लगे, टूटने की स्थिति आने लगी, किसी तरह के सुगबुगाहट होने लगी कि अब बचना मुश्किल है। दूसरी कार, जब उससे आगे एडवांस आप बढ़ चुके हैं, अब तो घर के लोग मानने के लिए तैयार नहीं है, कोई भी स्थिति अब सामने नहीं आ रहा, कोई मानने के लिए तैयार नहीं है। देखिए, आपका घर है चंद्रमा, आपका मस्तिष्क मन, मन जो है वह चंद्रमा प्रभाव डालना शुरू कर दिया। हम घर के कारक चंद्रमा को खुश करना पड़ेगा। दोस्तों याद रखें, ये जो उपाय है ये आपके ऊपर ट्रिपल काम करेगा। आपके मन को भी ठीक करेगा, आपके घर की स्थितियों को ठीक करेगा, आपके बड़े बुजुर्गों के मन को भी बदलने की चेष्टा करेगा, आपके फेवर में लाएगा। वह है सोमवार को सवा पाँच किलो चावल, सवा दस किलो चावल चार सोमवार बांट दे, बस उसके बाद बंद कर दे, यहाँ कहानी खत्म। और तीसरी उपाय, जब स्थिति गंभीर हो जाए, गंभीर स्थिति हो जाए, अब बाहर टूट गए, अब जो है जीने का मन नहीं कर रहा है, अब स्थिति सारे अगेंस्ट, पूरा संसार अब सुन्नापन लग रहा है, सारा स्थिति मजनू वाली हो जाए और कुछ करने का दिल चाहने लगे, दोस्तों, उस अवधि में याद रखें, कुंडली देखने की जरूरत नहीं है, आप सवा लाख महामृत्युंजय का जाप करवा ले, या नहीं तो नियमित दो माला आप प्रतिदिन सुबह दो माला शाम जाप शुरू कर दे, कुछ नहीं बिगड़ेगा। पूरे स्थिति में इन तीनों उपाय को जिन्होंने एक साथ करना शुरू कर दिया, आप जाने ये प्रेम प्रसंग में जो धोखा मिले लेकिन आपके जीवन को कुछ नहीं कर पाएगा, आपको इस बुरी परिस्थिति से बाहर निकाल लेगा और नए अच्छे परिवेश में ले जाएगा। इस तरह यह जीवन अनमोल है और गलती से भी हमें इसे नहीं बिगाड़नी चाहिए। यह जीवन चक्र है, चलता रहता है। प्रेम प्रसंग में भी लोग धोखा खाते हैं, बिजनेस में खाते हैं, जॉब में खाते हैं, सब जगह होता है। तो क्या हो गया, हो गया तो हो गया, डरने क्या है। आप नहीं झेल पाएंगे। मान लीजिए आप कर्क है, नहीं झेल पा रहे, तो आपके लिए उपाय है, आप उपाय करें, निश्चित आप मजबूती प्रदान करेंगे और लाभ होगा। तो मैं समझता हूं दोस्तों, आप इस उपाय का जरूर एक बार आजमावे, फिर आप कहेंगे कि सच में यह रामबाण है और ज्योतिषीय उपाय काम करते हैं। तो इसका लाभ लें। धन्यवाद।